सो प्यारे बच्चों, हम पढ़ेंगे noun. What is noun? Noun होता है any naming word is called noun. Any naming word का मतलब क्या है? कोई भी ऐसा दुनिया के अंदर वर्ड जो किसी का नाम हो, उसे हम क्या बोलते हैं? नाउन बोलते हैं। वो खाली नाम होना चाहिए, ठीक है ना? वो नाम हो तो वो नाउन होता है। Noun is equal to name, name is equal to noun. तो क्या पता चला कि जो नाउन है वो क्या होता है? एक डेफिनेशन होती थी, मतलब स्टूडेंट्स अक्सर बोलते हैं noun is name of person, place, thing, ठीक है ना? तो ये मैं मैंने मैंने बोलूँगा ये गलत है, ठीक है ना? ठीक है ये, लेकिन ये इनकम्प्लीट है, ठीक है ना? क्योंकि इसके अलावा भी नाउन होते हैं, पर्सन, प्लेस, थिंग्स के अलावा भी नाउन होते हैं, ठीक है ना? उसे हम बोलते हैं नाउन। तो क्या पता चला नाउन किसे बोलते हैं? कोई भी नेमिंग वर्ड, कोई भी वर्ड लिखा होगा ना बुक पे, चाहे दुनिया की जितनी बुक्स हैं सब पे, अगर वो नाम होगा किसी का तो वो क्या होगा? नाउन होगा, ठीक है ना? जैसे कि मैं एग्जांपल आपको देता हूँ, पेन। पेन इज़ वर्ड, ये क्या होता है? पेन मीन्स दर्द। तो दर्द क्या है? दर्द एक नाउन है, लेकिन नहीं ये पर्सन है, ना ही ये प्लेस है, ना ही ये थिंग है, तो लेकिन ये फिर भी नाउन है। तो दैट मीन्स कि any naming word is called noun. या एग्जाम्पल मैं बोलता हूँ लाव, है ना, प्यार, हमदर्दी दिल के अंदर होती है, दिखती मत है, ठीक है। थिंकिंग, सोच, इंसान की सोच, ये भी नाउन है बच्चों, इसे हम नाउन बोलते हैं, ठीक है ना। ये भी क्या है? ये सोच एक नाम है ये, ठीक है ना। ये भी क्या है? एक नाउन है। नहीं देखो, नहीं ये पर्सन है, नहीं है। क्या ये प्लेस है? नहीं है। क्या ये थिंग है? नहीं है, लेकिन फिर भी ये नाउन है, ठीक है। तो <clears throat> इसीलिए मैंने क्या बोला, any naming word is called noun, ठीक है बच्चों। नेक्स्ट जैसे एग्जांपल आपको देता हूँ मैं, क्रिकेट। क्रिकेट क्या है? बैट और बॉल तो हमें दिखता है, लेकिन क्रिकेट बैट और बॉल का नाम थोड़ी ना है। वो किसका नाम है? वो उस गेम का नाम है। गेम दिखती है नहीं, खेलने वाले बंदे दिखते हैं, बस उसका गेम का एक नाम है जो ना दिखती है, जो ना इसको टच कर सकते हैं हम, लेकिन वो है, वो एक सोच है, ठीक है। एप्पल, एप्पल तो दिखता है, ये तो सिंपल नाउन है। कार, ठीक है। तो ये कि सारे के सारे क्या हैं? These are the example of noun, ठीक है। आई होप बच्चों नाउन आपको समझ में आ गया कि नाउन होता क्या है। अब हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ नाउन की।
We have we have two types of noun. ठीक है बच्चों, दो किस्म के नाउन हम क्या करते हैं, कैटेगराइज करते हैं। पहला है काउंटेबल नाउन, दूसरा है अनकाउंटेबल नाउन। तो काउंटेबल नाउन क्या होता है? वो नाउन जिसको हम काउंट कर सके, जिसको हम गिन सकें, ठीक है ना। तो अनकाउंटेबल नाउन क्या होता है? जिसको हम गिन नहीं सकते हैं, ठीक है। तो काउंटेबल नाउन की मैं अगर आपको मैं एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे कि मैंने बोला ट्रीज़, इनको हम गिन सकते हैं पेड़ों को। मैंने बोला कार्स, इनको हम गिन सकते हैं। मैंने बोला बैग्स, है ना, वन टू थ्री फोर, हम इनको गिन सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या है? These are called countable nouns. तो अनकाउंटेबल नाउन मीन्स जिसको हम गिन नहीं सकते हैं। अनकाउंटेबल हम आगे डिस्कस करेंगे, पहले हम देखते हैं काउंटेबल नाउन के अंदर हमारी कौन कौन सी टाइप्स आती हैं। तो जो पहली टाइप है काउंटेबल नाउन के अंदर वो है common noun. We have common noun. Common nouns means क्या होता है? वो नाउन जिसकी क्या हो, एक कॉपी हो। Any noun that has another copy, ठीक। कोई भी नाउन जिसके जैसा एक और उस दुनिया में हो, एक हो या हज़ार हो, लेकिन उसके जैसा कम से कम एक वैसा ही हो, एग्जैक्टली वैसा ही हो। अगर एग्जैक्टली वैसा ही हो किसी चीज़ का दूसरा, तो वो क्या होता है? वो कॉमन नाउन होता है। That means आम वो पाया जाता है, एक जगह भी पाया जाता है, दूसरी जगह भी पाया जाता है, ठीक है ना। उसे हम क्या बोलते हैं? कॉमन नाउन बोलते हैं। मिसाल के तौर पर मैंने बोला कार, मिसाल के तौर पर मैंने बोला एप्पल, ठीक है ना। मिसाल के तौर पर मैंने बोला ट्री। ये क्या है? ये कॉमन नाउन की एग्जाम्पल है, ठीक है बच्चों। दूसरा हम बात करते हैं प्रॉपर नाउन की। ये काउंटेबल नाउन के अंदर है क्योंकि इनको हम गिन सकते हैं, ठीक है ना। प्रॉपर नाउन को भी हम गिन सकते हैं। प्रॉपर नाउन क्या होता है बच्चों? Any noun that is single in the world. कोई भी नाउन जो इस पूरी दुनिया में एक ही हो, अकेला हो, ठीक है ना, उसके जैसा दूसरा कोई भी नहीं हो। जैसे कि मैंने बोला द सन, सूरज एक ही है ना गाइस, इसके पाँच दस पंद्रह सूरज नहीं है कि एक यहाँ से निकल रहा है एक वहाँ से निकल रहा है, एक ही सूरज है, ठीक है। The earth, ज़मीन, है ना, एक ही ज़मीन है, है ना, एक ही ज़मीन। या मैंने बोला मिसाल के तौर पर विराट कोहली, है ना, विराट कोहली के जैसा ये प्लेयर इंडिया का, मतलब ये पूरी दुनिया में एक ही है, ये होगा तो एक ही जगह पर होगा, इसके फ़ोटो स्टेट तो होंगे नहीं कि दूसरी तीसरी जगह पे होगा। तो ये होता है प्रॉपर नाउन, जो हम इसको हम गिन तो सकते हैं, एक ही होता है, हम गिनना क्या है, एक ही होता है, लेकिन ये क्या होता है, यूनिक होता है, इसके जैसा दुनिया में वैसा कोई भी नहीं होता है। तो तीसरी टाइप है बच्चों हमारा जो इसमें कॉमन नाउन जो हमारा इस काउंटेबल नाउन के अंदर आता है वो है कलेक्टिव नाउन। वो कलेक्टिव नाउन मीन्स क्या होता है, जिसको it the collective word कहाँ से आया है, कलेक्शन। इसका मतलब होता है जिसको हम क्या करते हैं, इकट्ठा करते हैं, जमा करते हैं। तो कलेक्टिव बना ही है जमा से, यानी कि जिसमें बहुत सारे नाउन को कलेक्ट किया गया, जो बहुत सारे नाउन को जमा किया गया हो। तो इसकी डेफिनेशन का हम सिंपल बोल सकते हैं, group of nouns and a name is given to this group.
हम क्या करते हैं? ग्रुप ऑफ नाउन्स, हम क्या करते हैं कि बहुत सारे नाउन है ना, कम से कम दो तीन नाउन को हम क्या करते हैं, जमा करते हैं। सेम सेम नाउन को हम एक जगह जमा करते हैं, फिर उस ग्रुप, उसको एक ग्रुप बनाते हैं, उस ग्रुप का एक नाम दे देते हैं। तो वो जो नाम होता है उस पूरे ग्रुप का, वो एक होता है, वो सिंगुलर होता है, उसको हम बोलते हैं कलेक्टिव नाउन। ठीक है बच्चों, जैसे कि मिसाल के तौर पर मैंने बोला स्कूल ऑफ फिश, ठीक है ना, या मैंने बोला गैलेक्सी ऑफ स्टार्स, है ना, सितारे बहुत सारे हैं, ठीक है ना, या मैंने बोला बंच ऑफ ग्रेप्स। तो बच्चों ये जो स्कूल है, ये गैलेक्सी है, ये बंच है, ये क्या है, इनके अंदर देखो बहुत सारे नाउन हैं, बहुत सारे नाउन, लेकिन इनका मैंने एक ग्रुप बनाया है और उस ग्रुप का एक एक नाम दे दिया है, और ये नाम क्या है, एक ही है, सिंगुलर है, ठीक है ना। तो that's why इनको हम गिन सकते हैं। तो यह क्या बन गया, ये बन गया कलेक्टिव नाउन। ठीक है बच्चों, I hope आप।